हलो फ्रेंड्स, एडिटोरियल डिक्टेशन स्टार्ट होगी फाइब सेकेंड बात स्टार्ट, हम अक्सर अपने कर्मों के अपनी मेहनत के नतीजे पर गौर करते हैं नतीजा अच्छा है तो हमें खुशी मिलती है जो शांती देती है लेकिन नतीजा बुरा होने पर खुशी गायब और साथ में शांती भी हमें वास्तुविक शांती और खुशी परकिरिया में ही मिलेगी नतीजों में नहीं हमें यह सोच बदलनी होगी की मंजिल ही हमारी खुशी है अगर हम किसी पिकनिक पर जा रहें है तो उसका रास्ता भी उतना ही आनंद दायक होना चाहिए जितनी की पिकनिक होगी जीवन यात्रा है मंजिल नहीं एक बार हम यह समझने लगें की जीवन यात्रा है परकिरिया ही सब कुछ है तो हमें शांती भी महसूस होने लगेगी यानि अगर परकिरिया में शांती खोज ली तो वह कभी दूर नहीं जाएगी लेकिन इस इस्थती में पहुँचे कैसे इसके लिए बस यह समझना होगा की जिन्दगी हमें खुशी और शांती नहीं देती हम अपनी जिन्दगी में खुशी और शांती लाते हैं हमारे कर्म हमें यह नहीं देंगे बलकि हमें हर कर्म को शांती और खुशी के साथ करना होगा तभी यह जीवन में इस्थाई रूप से रहेंगे जीवन के हर पहलू से शिकायत करने वाले व्यक्ती को कभी शांती महसूस नहीं हो सकती शिकायत करने वाला ना सो सकता है ना खुश रह सकता है लेकिन अगर वह किसी तरह से यह देखने की खुबसूरत आदत डाल ले की जिन्दगी में क्या अच्छा चल रहा है और उसके प्रती आभार महसूस करे तो उसे शांती मिलने लगेगे स्वभाविक है कि जीवन में शिकायते होंगी लेकिन सिर्फ शिकायतों पर ध्यान देना ही हमारी शांती छिन्ता है पेरा सकारातमक सोच के कई फायदें है जैसे यह स्वास्तिय बहतर रखती है दिल के रोगों की आशंका कम रहती है अब केई शोध यह भी साबित कर चुके हैं कि सकारातमक सोच हमारी उम्र बढ़ा सकती है जानिये रिसर्च सकारातमक्ता और लंबी उम्र के सम्वंद के बारे में क्या कहती है शोध बताते हैं कि आप अपनी उम्र बढ़ने को लेकर क्या द्रस्टिकोन रखते हैं इसका असर इस पर भी पढ़ता है कि आप कितना लंबा जीएंगे अमेरिका के नेशनल अकेडमी ओफ साइंसेज में परकाशित एक अध्यन के मताबिक सकारातमक सोच से किसी व्यक्ती की उम्र 11 फिजदी से 15 फिजदी तक बढ़ सकती है साथ ही ऐसी सोच रखने वाले व्यक्तियों की उम्र 85 वर्ष या उससे अधिक रहने की संभावना भी ज्यादा होती है वर्ष दो हजार गुनिस में हुए इस अध्यन के मताबिक अगर व्यक्ती का स्वास्थय अच्छा बना रहे है उसे ज़्यादा आर्थिक परेशानिया न हो और वह अपनी मांसिक सेहत को बहतर बनाए रखे तो सकारात्मक सोच और बहतर नतीजे दे सकती है मिशिगन स्टेट युनिवर्सिटी के मनो विज्यान विवाग दुआरा वर्ष दो हजार अठारा में किया गया एक अध्यन बताता है कि जो लोग अपनी बढ़ती उम्र के प्रती सकारात्मक दृष्टी कोन रखते हैं और उम्र बढ़ने को लेकर दुखी नहीं होते उनके ज्यादा लंबा जीने की संभावना रहती है ऐसा तब होता है जब आप बढ़ती उम्र के बारे में अपने मत को युवा रहते हुए ही सकारात्मक बना लेते हैं आप अगर उम्र के बढ़ने को जीवन खत्म होने या नकारात्मक बदलाव होने से नहीं जोडते हैं बलकि पूरे जीवन को भरपूर जीने और खुश रहने की सोच के साथ जीते हैं तो आपके ज्यादा जीने की संभावनाओं में भी इजाफा होता है इसके पीछे एक कारण यह भी है कि सकारात्मक सोच से व्यक्ति की जीने की इच्छा बढ़ती है विशेसग्ये मानते हैं कि पोजिटिव सोच से लंबा जीवन पाना चाहते हैं तो आपको कम उम्र से ही इस दिशा में काम करना चाहिए वे कहते हैं कि इसके लिए ऐसे लोगों को पहचाने जिनका योगदान आपके जीवन में महत्वपून है उनसे जुड़े रहें और समय समय पर आभार व्यक्त करना न भूलें इसके अलावा अपने आसपास सकारात्मक सोच रखने वाले लोगों की कमी न होने दें स्टॉप